नमस्कार, आदाब and welcome. This is Sarthak and you are watching the Sunday show. हफ्ते की सारी खबर इन वन वीडियो। देखिए, अगर आप आउट ऑफ इंडिया हैं और ये शो देख रहे हैं तो आपको बता दूं कि परदेश में इन दिनों दो चीजें हैं जो ऑलमोस्ट हर कोई सुन रहा है, नेताओं के वादे और एपी ढिल्लों के गाने।
ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਜਦੋਂ ਆਊਗੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ, ਦਿਲ ਨਾਲ ਲਾਰੇ ਨੀ ਤੂੰ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀਏ, ਦਿਲ ਤੇਰਾ।
अब ऐसे में नेता लोग कई सारे वादे कर रहे हैं, इंटरव्यू दे रहे हैं, स्पीच दे रहे हैं और कंट्रोवर्सी भी इसी को लेकर हुई।
ये का बवासीर बना दिए हो, साला हाथ झंझना जाता है।
अब हुआ यूं कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी चेयरमैन क्लॉस श्वाब के सामने एक स्पीच दे रहे थे और आप सबको ठीक से सुना रहा है
ए सफेद कपड़ा ओ।
मोटा भाई, मतलब मजाक कर रहा था ऐसे ही, मैं भारी मिस्टेक हो गया, मैं हर हर मोदी घर घर मोदी। अब हुआ यूं कि मोदी जी स्पीच देते देते अटक गए, which is rare and unbelievable at the same time. It's like spotting a snow leopard in Rajasthan. It never happens. अब लोगों ने कहा कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री जो एक मास्टर ओरेटर की तरह अपने आप को मार्केट करते हैं, उनका teleprompter रुक गया था, इसकी वजह से वो अटक गए। और सारे Opposition लीडर्स ने मोदी जी का खूब मजाक उड़ाया। बोला गया कि जो बंदा 18-18 घंटे काम करता है उसका teleprompter 18 मिनट नहीं चला। राहुल गांधी ने कहा कि स्पीच में इतना झूठ था कि teleprompter भी सहन नहीं कर पाया। अरे कर रहे हैं डिफेंड, रुक जाओ। अब क्योंकि ये इवेंट वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और इंडिया के कई सारे चैनल्स पर लाइव स्ट्रीम हुआ था, तो एग्जैक्टली क्या हुआ इस बात पे बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। मतलब इतना सस्पेंस है जितना विकी और कटरीना की वेडिंग में भी नहीं था। लेकिन दरअसल ये एक teleprompter फेल नहीं था। ऑल्ट न्यूज, जो कि एक फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है, उसने जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, दूरदर्शन और नरेंद्र मोदी के यूट्यूब चैनल की वीडियोस की जांच की तो पाया कि कुछ टेक्निकल ग्लिच हो गया था, जिसके कारण किसी ने मोदी जी को इंटरप्ट किया था, जिसकी वजह से वो स्पीच देते देते रुक गए थे। तो पॉइंट ऑफ एडवाइस, जनता लोग, आप किसी भी ऑनलाइन ट्रेंड की बात सुनकर उस पर सीधे से विश्वास मत कर लिया करो। एंड इवेंट मैनेजर, तुम मॉर्निंग वॉक कर दो आज से बंद। एंड देखो यार, to be fair to Modi ji, वो अपने रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत ज्यादा स्पीचेस देते हैं, उनका कैमरा टाइम बहुत ज्यादा है, तो थोड़ा बहुत फंबल तो हो ही जाता है ना। I mean, you can't possibly get offended when he fumbles and says Beti Bachao Beti Padhao, unless you are from Bajrang Dal.
कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान।
मतलब चलता है यार। यादव जी समझाओ इनको।
तीन लड़के हैं, गलती हो जाती है।
और
Breaking news. See, breaking news.
चलिए न्यूज की शुरुआत करते ही आपको बता देता हूं कि इंडिया में कोविड का क्या अपडेट है। 10,000 ओमिक्रॉन केसेस के साथ इंडिया में डेली लगभग 3 लाख से ज्यादा कोविड केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। टी सीरीज के सब्सक्राइबर भी इतनी तेजी से नहीं बढ़ते। बट सिल्वर लाइनिंग is कि WHO के चीफ ने कहा है कि अगर ह्यूमन साथ मिलकर काम करें और वर्ल्ड ओवर अपने वैक्सीनेशन के टारगेट को पूरा करें तो पेंडेमिक इस साल खत्म हो सकता है। Yes, you heard it right, pandemic खत्म हो सकता है। दीपक भाई क्या कहना है?
का जो सेंटिमेंट है ना, वो मेरे दिमाग से नहीं निकल रहा।
यार तुम डायलॉग बदलो अपना ना। पेंडेमिक खत्म होने का मतलब यह भी सोचा जा सकता है कि हम दोबारा वो दिन देखेंगे जब लोग बिना मास्क के घूमेंगे, बट फिर पड़ोसियों की शक्ल देखनी पड़ जाएगी मुझे। अच्छा, लॉकडाउन की शुरुआत से ही ना जिसको देखो वो डलगोना कॉफी पी रहा था और इसका खूब सारा ट्रेंड भी चला। लेकिन एक और ऐसी डिश थी जिसे लोगों ने पेंडेमिक के दौरान खूब खाया। Any guesses? Dolo 650। इस हफ्ते आए एक डेटा ने हमें बताया कि डोलो 650 इंडिया की मोस्ट कंज्यूम्ड टैबलेट बन चुकी है। पेंडेमिक की शुरुआत से इंडिया में 350 करोड़ डोलो टैबलेट्स की सेल हुई है। 350 करोड़ हाजमोला माफिक डोलो खाई है हम लोगों ने। एंड let's admit it, बुखार हो, खांसी हो, जुकाम हो, जुलाब हो, देसी लोग कैडबरी जेम्स की तरह खाते हैं डोलो को। कुछ भी हो डोलो खा लो। <coughs> लग रहा है गले में खराश हो गई थोड़ी। <coughs> डोलो खा लो बेटा, डोलो। थोड़ा मेरा थोड़ा मेंटल हेल्थ। हाँ तो डोलो खा लो, डोलो। पापा <coughs> पापा पापा मुझे थोड़ी वीकनेस सी लग रही है। अरे बेटा डोलो खा लो। पापा मेरी डोलो तो खा लो। नौकरी चली गई मेरी। हाँ तो फिर बेटा तुम हवा खा लो। और इस पे लोगों ने मीम्स भी बहुत अच्छे बनाए। Panchal Bharat Naveen, any disease exist, Dolo 650, मैं मेरे को सब आता है, मैं एक्सपर्ट हूँ। बात तो सही, एक्सपर्ट तो है। दास्तालोल। Customers at medical shop purchasing Dolo 650। Raviraj Jadeja, Covid third wave is coming, Dolo 650 be like, अब हमको चाहिए फुल इज्जत। अब हम वो डोलो नहीं है जो डिस्प्रिन के सामने लेबल लेबल करते थे। Now the next news is a little about finance, a little about stock market and a little about the job market. Tech giant Microsoft जल्द ही Candy Crush और Call of Duty जैसे गेम्स को बनाने वाली कंपनी Activision Blizzard को एक्वायर करेगी, यानी कि खरीद लेगी। डील का अमाउंट है ऑलमोस्ट $70 बिलियन, यानी कि 70 अरब डॉलर्स, खरबों रुपए। अब मुझे पता है आप क्या पूछोगे कि सार्थक इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। इंपॉर्टेंट ये है कि ये एक्विजिशन दरअसल कंपनी का मेटावर्स वाले कॉन्सेप्ट की ओर एक बड़ा कदम है। मेटावर्स यानी कि एक वर्चुअल दुनिया। कुछ ही समय पहले फेसबुक ने भी अपना नाम बदलकर इसी के चलते मेटा रख लिया था। Now this is important क्योंकि आने वाले टाइम में Web3, metaverse, gaming industry बहुत बड़े जॉब मार्केट बनेंगे। और अगर आप अभी अपने 20s में और अपने 30s में हैं और आपको एक अच्छा करियर ऑप्शन चाहिए तो जरूरी है कि आप अपने आप को इन्हीं फील्ड्स के में अपस्किल करें। और आप कहीं से भी कर सकते हैं, स्किल शेयर से कर सकते हो, यूडमी से कर सकते हो, यूट्यूब पर वीडियोस देखकर काफी कुछ आप सीख सकते हो। किसी ने इस वीडियो को स्पॉन्सर नहीं किया तो it doesn't matter, लेकिन हाँ, what matters is that you upskill yourself. Lockdown से ही रिलेटेड अगली खबर सुनो।
हाल ही में एक रिपोर्ट आई जिसमें पाया कि पेंडेमिक के सिर्फ 2 सालों ने लगभग 16 करोड़ देशवासियों को गरीबी में धकेल दिया है। और इसी हफ्ते एक ऑक्सफैम की भी रिपोर्ट आई जिसने ये बताया कि 2021 तो इतना खराब साल था कि देश के लगभग 84 यानी कि 84% हाउस होल्ड्स की आय कम हो गई, यानी कि इनकम कम हो गई। मतलब लॉकडाउन ने 84% घरों को गरीब बना दिया और जो बचे कुछ 16% है उनकी किराने की दुकान है ना, मेडिकल स्टोर है ना, सब पता है।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
अगली खबर है स्पोर्ट्स से, जहां इंडिया की टेनिस स्टार सानिया मिर्जा ने अपनी रिटायरमेंट की खबर सुनाई और बोला कि वो 2022 में अपना आखिरी सीजन खेलेंगी। Now Sania Mirza has been one of the most influential personalities in the country and girls, if I am wrong you are welcome to correct me in the comment section. और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब सानिया मिर्जा की फोटो तेंदुलकर की फोटो के बगल में आती थी जनरल नॉलेज की किताबों में, तो स्कूल में जो बच्चियां पढ़ती हैं उनको ये उम्मीद मिलती है कि हाँ, लड़की भी स्पोर्ट्स में कुछ कर सकती है। कल्पना चावला, इंदिरा गांधी, सानिया मिर्जा, ये कुछ ऐसी पर्सनैलिटीज हैं जिन्होंने अपनी अपनी फील्ड में महारत हासिल करके हमारे देश की लड़कियों को बहुत इंस्पायर किया है। तो विराट कोहली के रिटायरमेंट पे शायद आपके डिफरेंट ओपिनियंस हो, लेकिन इस खबर का दुख तो सबको है, है ना। अगली खबर थोड़ी दुखद है। बीते हफ्ते पद्म विभूषण बिरजू महाराज का निधन हो गया। पंडित बिरजू महाराज हमारे देश के एक लेजेंडरी कथक डांसर थे और आपको ये जान के हैरानी होगी कि उन्होंने अपने जीवन के 70 साल से भी ज्यादा का समय कथक को दे दिया था। तुम्हें नाम भी नहीं पता था ना, टोनी कक्कड़ सुनो बस तुम। अब चलो इलेक्शन सीजन चल रहा है तो आपको इलेक्शन की अपडेट्स दे देता हूं। Election the interesting process by which democracy में लोग राजा चुनते हैं। आम आदमी पार्टी ने पंजाब से भगवत मान को और गोवा से अमित पालेकर को अपना सीएम फेस चुना है और मुलायम सिंह यादव की बहू अपर्णा यादव ने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया है। ना तो सरप्राइजिंग पार्ट is कि यादव परिवार की बहू का बीजेपी का टिकट कटा है, but the non surprising part is कि टिकट किसी का भी कटे, जनता का तो देखो ज्यादा उम्मीद मत लगाना। सच्चाई यही है कि बम्बल पर मैच होने के बाद लोग इतना गोस्ट नहीं करते जितना चुनाव होने के बाद हमारे नेता लोग हमको गोस्ट करते हैं। और इन आंटी की कसम, ये सारे मिलकर हमको पागल बना रहे हैं।
गोली नहीं मारेंगे साले को, कह के लेंगे उसकी।
बकवासीपुर के पहले सदस्य हैं director of IIT Mandi Laxmidhar Behera ji. इन्होंने आईआईटी दिल्ली से रोबोटिक्स में पीएचडी किया है, लेकिन इनकी बातें बड़ी गजब है। इन्होंने तंत्र मंत्र से भूतों को भगाने का दावा किया है। Now I am no one to question अगर आप बोलें कि आप भूतों पर विश्वास रखते हैं तो बहुत लोग रखते हैं। इनफैक्ट अगर मैं घर पे रात को अकेला हूं तो मैं भी बिजली का बिल बढ़ाना ही प्रेफर करता हूं। लेकिन डायरेक्टर साहब को कोई ये समझाए कि जब आप आईआईटी जैसे प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूट को रिप्रेजेंट करते हैं तो आपसे थोड़ा साइंटिफिक टेम्पर एक्सपेक्ट किया जाता है। नहीं, तंत्र मंत्र की बातें शोभा नहीं देती। जूम क्लास पे बच्चे तो मैनेज हो नहीं रहे, भूत भगाएंगे। और अगर आईआईटी मंडी का कोई स्टूडेंट ये वीडियो देख रहा है तो आप अगले सेमेस्टर के एग्जाम में आप तंत्र मंत्र ही लिखाओ भाई, उससे भूत भग रहे हैं, कैलकुलस तो सॉल्व हो ही जाएगी।
ये है 93 बार चुनाव हारने वाले हसानोराम अंबेडकर जी। मतलब he is failing in elections but he is failing successfully. ये खेरागढ़ असेंबली सीट से 94th बार चुनाव लड़ रहे हैं और इनका सपना है कि ये 100 बार चुनाव हारने का रिकॉर्ड बनाए। ये तो बड़ा आसान काम है, बस आपको अगले 6 बार कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ना है। और ये वाली न्यूज के खत्म होने के बाद अब देखते हैं नॉनसेंस न्यूज।
नॉनसेंस।
थोड़ी देर पहले हमने मेटावर्स की बात की थी और मैंने बताया था कि मेटावर्स is the future. अगली खबर सुनिए, तमिलनाडु के एक कपल ने अपनी शादी भी मेटावर्स में रखने का फैसला लिया है। Dinesh SP and J Ramaswamy ने एक वर्चुअल वेन्यू में हॉगवर्ट्स थीम रिसेप्शन रखा है, जिसको उनके फ्रेंड्स ऑनलाइन अटेंड करेंगे। Now this is interesting, metaverse में शादी हो रही है, मतलब technology has its own advantage कि आप उसमें वर्चुअल शादी कर सकते हो, आप उसमें वर्चुअल सगाई कर सकते हो, वर्चुअल विदाई कर सकते हो, but the only downside is कि आपको हनीमून के लिए यहीं वापस आना पड़ेगा। और इसी से मिलती जुलती एक खबर है बंगाल से, जहां की एक कपल ने प्लान किया है कि वो अपनी शादी जो है वो गूगल मीट पर करेंगे 450 गेस्ट के साथ, जो उनको ऑनलाइन गूगल मीट पर ज्वाइन करेंगे। और बची कुची बात दावत की, तो उन्होंने कहा ठीक है जोमैटो से खाना ऑर्डर कर लेना। मतलब यहां लोगों की ऑनलाइन डिग्री नहीं हो पा रही, तुम लोग ऑनलाइन शादी कर रहे हो सीधा। मतलब बड़ी इंटरेस्टिंग शादी होगी, गूगल मीट पे फेरे होंगे, पेटीएम से शगुन दिया जाएगा, जोमैटो से खाना ऑर्डर होगा, माँ बाप ट्वीट करके आशीर्वाद देंगे और शायद रिश्तेदार डिस्कॉर्ड पर बिचिंग करेंगे। मेक्सिको या फिर कहें मेहिको में रहने वाले एक आदमी ने अपनी गर्लफ्रेंड की मां को किडनी डोनेट की। कितनी अच्छा काम किया उसने। उसके साथ धोखा यह हुआ कि जिस गर्लफ्रेंड की मां को उसने किडनी डोनेट की, उसी ने एक महीने बाद किसी दूसरे आदमी से शादी कर ली। बेचारा प्यार में अंधा तो था ही, अब किडनी भी नहीं है उसके पास, इससे अच्छा आईफोन ही खरीद लेता। स्वीडन में एक ऐसा गांव है जिसका नाम अक्सर सेंसर हो जाता है और इस बात से थक कर उस गांव के जो गांववासी हैं वो अपने गांव का नाम बदलना चाहते हैं, फक से डलसरो। सोचने वाली बात यह है कि अगर इस गांव का नाम फक है तो क्या इस गांव के जो निवासी हैं उनका नाम फकीर है? Wait a minute, Modi ji Swedish हैं?
कुछ अच्छा हो जाए, कुछ मीठा हो जाए।
इस सेगमेंट में जैसा कि आप जानते हैं हम हफ्ते की कुछ पॉजिटिव, कुछ सकारात्मक स्टोरीज डिस्कस करते हैं। तो चलिए पहली स्टोरी की बात करते हैं। ये है नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर डॉक्टर कुशल जानी। इन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया है, जो कि ये है कि इन्होंने फिजिकली चैलेंज लोगों के लिए एक अफोर्डेबल ट्राई व्हीलर ई व्हीकल बनाया है। और उससे भी अच्छी बात यह है कि जो ये व्हीकल उन्होंने बनाया है वो सोलर पावर पर चलती है और इसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफी कम है, जिससे इसे काफी लोग अफोर्ड कर सकते हैं। अच्छा, पिछले साल की एक स्टोरी है जहां झारखंड के स्कूल प्रिंसिपल सपन कुमार जी ने एक बहुत अच्छा काम किया था ताकि पेंडेमिक में उनके जो स्टूडेंट्स हैं उनकी पढ़ाई इफेक्ट ना हो, इसलिए उन्होंने पूरे गांव को एक क्लासरूम बना दिया था। उन्होंने मड वॉल्स को ब्लैक बोर्ड बना दिया था और लाउड स्पीकर से वो पढ़ाते थे ताकि पेंडेमिक में गांव की किसी भी बच्चे की पढ़ाई इफेक्ट ना हो। मैंने स्टोरी को पिछले वाले शो में कवर किया था, मैं आई बटन दा के आपको बताता, लेकिन अब कुछ है नहीं वहां पे। खैर, अच्छी बात यह है कि सपन कुमार जी के इस काम को जापान की ओसाका यूनिवर्सिटी ने रिकॉग्नाइज किया है, जो कि एक बड़ी बात है, क्योंकि हमारे देश में छोटे शहर पे, छोटे गांव में ऐसे काफी सारे लोग होते हैं जो अच्छा काम करते हैं, उनको रिकग्निशन नहीं मिलता, लेकिन जब ऐसी बड़ी बड़ी जगह से उनके लिए अप्रिसिएशन आता है तो उनको काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और उन जैसे ही कई लोगों को अच्छा काम करने के लिए प्रोत्साहन मिलता है। अगली पॉजिटिव खबर के लिए आप आंध्र प्रदेश की जानवी देंगती जी से मिलिए, जिन्होंने हाल ही में देश का नाम रोशन किया है। ये नासा के प्रोग्राम को कंप्लीट करने वाली पहली इंडियन महिला बन चुकी हैं। ये एक एस्पायरिंग एस्ट्रोनॉट हैं जिन्होंने केनेडी स्पेस सेंटर से international air and space programme यानी कि IASP पढ़ा है। दुनिया के सिर्फ 20 लोग हैं जो ये प्रोग्राम कंप्लीट कर पाए हैं और जानवी उनमें से एक है। और अब जानवी जी का ये सपना है कि वो मार्स पर कदम रखने वाली पहली इंडियन बने।
बोलिए। तुम बड़े पत्रकार हो, सरकार की जूतियां सीधी करने वाले पत्रकार हो।
इस हफ्ते की विकी मीडिया के फीचर हैं दहशत, अमन चोपड़ा जी। अब किसी ने इस हफ्ते इनकी डिबेट टॉपिक्स की एक लिस्ट निकाली और इस बात में मैं क्या बोलूं, आप खुद ही देख लो। इतनी भयानक जर्नलिज्म हो रही है ना कि अवार्ड छोड़ो, रेमोन मैग्सेसे खुद अपनी कब्र से उठेगा और बोलेगा
बंद करो, हाथ जोड़ के मैं मोदी साहब से गुजारिश करता हूँ।
पूरे करियर में सिर्फ हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान, जितना जहर इस आदमी ने फैलाया है, एकता कपूर को नागिन सीरियल के लिए मोहिनी रॉय को रिप्लेस करके इनको ले आना चाहिए। धर्म संसद तो यूं ही बदनाम है, ये आदमी नेशनल टेलीविजन पे वो काम कर रहा है। इनसे मिलिए, ये है अमेरिका की एक पत्रकार जिनको रिपोर्टिंग करते करते एक गाड़ी ने हिट कर दिया, इन्होंने फिर भी रिपोर्टिंग करना बंद नहीं किया।
Oh my gosh, I just got hit by a car, but I'm okay. I just got hit by a car, but I'm okay, Tim. This is, oh, you know what? It's one woman band.
Are you sure you're okay, Tori?
We're good, Tim.
इनको गाड़ी हिट कर दी और इन्होंने रिपोर्टिंग करना बंद नहीं किया। और एक हमारे वाले हैं, यहां कोई किसी के ऊपर गाड़ी चढ़ा देता है और वो रिपोर्टिंग करना स्टार्ट नहीं करते। अब देखते हैं इस हफ्ते आप में से किन किन लोगों ने मीम्स बनाए और उन्हें सोशल मीडिया पर अपलोड किया।
तो ये मीम देख के आपको कैसा लगता है?
मैं एंजॉय करता हूँ, मैं उसमें मोदी को कम देखता हूँ, क्रिएटिविटी को ज्यादा देखता हूँ।
दर्शन राणा ने मीम बनाया है, when public demand media to ask tougher questions to government, ले मीडिया, ये मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, I am out. देखो ये शार्क टैंक है, वो डॉग कैनल है, दोनों में डिफरेंस होता है। Devansh 996, technical Guruji's next video script reveal, the best loud speakers you can buy under 150 rupees. मेरे भाई की बेइज्जती ऐसे मत करो, 150 रुपए में नहीं आता, इतना सस्ता नहीं है वो, 170 रुपए minimum. Neck news, Jharkhand man paralyse claims he is able to move after vaccination, meanwhile Bihari 11 shot वाले अंकल। <laughs> Nice one. Ganesh Udigire, single boys after Modi ji announcement, Beti Bachao Beti Padhao. भाई ने बोला करने का मतलब करने का। और गणेश का ये अगला मीम है, Modi ji giving back to back content to memers, first teleprompter and now Beti Bachao Beti Padhao. Meanwhile memer सांस तो लेने दे बे। गणेश सज्जन जी क्या तकलीफ है आपको? तो ये थे इस हफ्ते के मीम्स। गणेश की तरह अगर आपको भी लगता है कि आप कोई मीम्स बना सकते हैं तो प्लीज उन्हें बनाइए, अपलोड कीजिए, #SundayWithSarthak use कीजिए और अगले हफ्ते मैं उन मीम्स को रिव्यू करूंगा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
नाज दिल ने लिखा है, hey Sarthak, there are many YouTubers but I think no one can give me a genuine smile as you, no matter how many subscribers they have. Thank you so much. Malvika Kalita ने लिखा है, last year I had an accident on 4 January 2021 at 6:10 PM। तुम गाड़ी चला रही थी, घड़ी देख रही थी? This year too on the same date, almost same time 6:20 PM had another accident and I used the same term anniversary of my accident. देखो मुझे नहीं पता तुम्हें किसी ने बताया कि नहीं, लेकिन गाड़ी चलाते वक्त ना घड़ी नहीं रोड देखनी होती है। अभिषेक नायक ने लिखा है, Sarthak bro, my Bengali girlfriend doesn't understand Hindi, so I put here into context of whatever you are speaking and then she loves your show. PS we both watch your show together. मेरी शक्तियों का गलत इस्तेमाल हो रहा है माँ। <laughs> युवराज एंड अतुल दोनों अलग अलग हैं क्या? You should prepare for UPSC। नहीं यार देखो अब वो वही है कि मैं देखो निकाल तो लूंगा मैं, it's not a big deal, but वही है कि फिर यूपीएससी निकालो, फिर ब्यूरोक्रेट बनो, फिर कहीं मतलब ऐसे प्रोटेस्ट हो रहा उसको रोकने जाओ, फिर बोलो सर फोड़ देना। डायरेक्टली भी बोल सकता हूँ तो मैं किसी को, तो इतनी मेहनत करनी। अमित कुमार ने लिखा है, I am always waiting every Sunday for two things, the Sunday show and अच्छे दिन। एक का आना फिक्स और दूसरे का नाम और निशान नहीं है। भाई तुम अपने नाम के हिसाब से कुछ ज्यादा एंटी नेशनल नहीं हो। तो ये था इस हफ्ते का एपिसोड। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब, लेकिन प्लीज इसको शेयर जरूर कीजिए, लोगों को बताइए। काफ़ी लोग हैं जो पहले शो देखते थे लेकिन अब उनके पास कमेंट आते हैं आप कहाँ हो कहाँ हो। भाई मतलब मैं यहीं हूँ, कहीं नहीं गया हूँ, बट सबको नहीं बता पा रहा हूँ पता नहीं कैसे। तो please help me out, share करो जैसे भी जहाँ भी कर सकते हो, व्हाट्सएप स्टेटस पे या फिर ग्रुप्स पे कहीं अगर आप शेयर कर सकते हो वीडियो को तो I will be very thankful to you. मैं बेसिकली
नगर में ढिंढोरा पिटवा दो दादा। बच्चे बड़े बूढ़े सबसे कहना कि मैंने बुलाया है।
अगले एपिसोड में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।